चलिए नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी दोस्तों का LAyer3Education में। जैसा कि हम लोग डेली आपके मिनी टेस्ट कर रहे हैं रोजाना रात 8 बजे, जिसमें अभी तक हम लोगों ने 47 मिनट मिनी टेस्ट कंप्लीट कर लिए हैं। आज आप लोगों का 48वां मिनी टेस्ट है, जिसमें हम लोग डेली 20 क्वेश्चन करते हैं जो कि आपके 20 मार्क्स के लिए रहते हैं। जो आपकी एग्जाम आने वाली है मध्य प्रदेश शिक्षक वर्ग 2, बहुत सारे दोस्त ये सब सोच रहे हैं कि एग्जाम नहीं होगी। देखो एग्जाम तो लेना ही पड़ेगी उनको, क्योंकि प्री ली है तो MAINS तो लेना ही, चाहे कोई भी सरकार आए जो भी आए। लेकिन आप लोग ये मत सोचिए कि एग्जाम नहीं होगी, ठीक है। कम से कम वो लोग तो कम ना ही सोचे जिन्होंने प्री क्लियर कर रखा है, ठीक है। अगर आपका प्री क्लियर है तो MAINS के लिए आप लोग ज़रूर पढ़िए, ठीक है, क्योंकि एग्जाम हो ना हो जनवरी <clears throat> फरवरी या खूब से खूब मार्च, है ना, ये मैक्स टू मैक्स है, इसमें नहीं हो सकती है, यहाँ से यहाँ तक आपकी हो सकती है। तो आप लोग तैयारी जारी रखें, आप ये ना सोचें कि एग्जाम नहीं होगी, है ना, तो इसमें सोचने में नुकसान आपका ही है। पढ़ाई आप रोक देंगे तो नुकसान आप ही लोगों का है, क्योंकि प्री आपने बहुत मेहनत से पास की है, तो आप लोग MAINS के लिए तैयारी ज़रूर करें, ठीक है। मेरा ऐसा आपसे अनुरोध रहेगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज का मिनी टेस्ट। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा, क्वेश्चन नंबर 1 आप लोग शुरू करिएगा, पढ़िएगा, समझिएगा और आंसर लाइएगा। यदि एक वर्ग यानी कि स्क्वायर का क्षेत्रफल 24 है, है ना, तो उस वर्ग का परिमाप ज्ञात कीजिए। Two root six, four root six, sixteen root six या एट रूट सिक्स, बताइए क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा। सॉल्व करना है, आंसर लाना है, ठीक है। चेक करिएगा आप लोग क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, ठीक है। ठीक है, हर एक क्वेश्चन को करने के लिए आप लोगों को मिलेगा, है ना, कम से कम <clears throat> यहाँ पर 30 से 40 सेकंड का समय, ठीक है। तो देखो यहाँ पर सीधी सी बात है कि वर्ग का क्षेत्रफल आपसे पूछ रहा है। वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? ये वर्ग ऐसी आकृति जिसकी सभी भुजाएं क्या होती है, समान होती है, सेम टू सेम होती है। इसका क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर, ए स्क्वायर बराबर उसने 24 दे रखा है, तो ए बराबर रूट चौबीस होगा, ठीक है ना। तो रूट चौबीस और आपसे परिमाप पूछा है तो फोर इंटू रूट चौबीस। अब रूट चौबीस को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें तो यहाँ पर चार इंटू छः इसको आप कह सकते हैं, तो चार बाहर आकर के दो बन जाएगा, तो टू रूट सिक्स आपकी एक भुजा आ रही है। तो टू रूट सिक्स मत लगा देना क्योंकि उसने परिमाप पूछा है। परिमाप का मतलब क्या होता है, चारों भुजाओं का योग, यानी कि ए बराबर ये है तो परिमाप होता है फोर इंटू ए, तो इसमें चार का गुणा कर दीजिए तो चार दूनी आठ, आठ रूट सिक्स जो है वो उस वर्ग का परिमाप या पेरीमीटर बन जाएगा। तो इसका बिल्कुल सही जवाब एट रूट सिक्स है। तो ऑप्शन नंबर डी जो आप लोगों का बनेगा वो बिल्कुल सही जवाब आप लोगों का बन जाएगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर जो यहाँ पर आप लोगों का बन रहा है वो बन रहा है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर <clears throat> 2 पर आप लोग नजर डालना, करने की कोशिश करना।
क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, समझना इसको। लिखा हुआ है छः सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर भुजा वाले त्रिभुज के एक परिवृत्त, परिवृत्त क्या होता है, कोई त्रिभुज है उसके ऊपर वृत्त बना हुआ है सभी भुजाओं को टच करते हुए, ठीक है। तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा सेंटीमीटर स्क्वायर में, दो सौ पचास, पिचहत्तर बटे सात, पाँच सौ पचास बटे सात, दो सौ बीस बटे सात या एक सौ दस बटे सात। सॉल्व करिएगा आप लोग, आंसर लाइएगा, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, कोशिश करिएगा सारे दोस्त। चेक करना। चलिए देखो छः आठ दस सेंटीमीटर वाला एक त्रिभुज है इस प्रकार से, ठीक है। छः आठ दस है मतलब आपका राइट एंगल ट्रायंगल ही होगा ये, है ना। अब परिवृत्त है मतलब इसके चारों तरफ एक वृत्त बना हुआ है, ऐसा वृत्त है समझ लीजिए आप कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब है ना थोड़ा सा इसको यहाँ से ऐसा बना देते हैं, ठीक है, आप समझ जाइए इस तरीके से वृत्त है। अब वो बोल रहा है कि इसका क्षेत्रफल कितना होगा, वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर होता है। अब यहाँ पर ये जो दस है ना, ये इसका सेंटर रहेगा, ठीक है, इसको सेंटर यहाँ पर, तो ये आपका दस है इसकी भुजा है ना, ये पूरा व्यास है दस, तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। अब पाई आर स्क्वायर अगर हम करें, पाई आर स्क्वायर हम करें तो बाईस बटे सात इंटू पाँच का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, पच्चीस इंटू बाईस कितना हो रहा है, पच्चीस दूना पचास की जीरो से लगा पाँच, पच्चीस दूना पचास ने पाँच पचपन, पाँच सौ पचास बटे सात हो जाएगा। तो इसका सही जवाब जो आपका बनेगा ना दोस्तों, वो बनेगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग करेंगे, इसका सही जवाब जो आपका बनेगा वो बनेगा पाँच सौ पचास बटे सात। क्लियर है यहाँ तक? ऐसे आप लोगों को करना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पर आप लोग नजर डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, पढ़ना आप लोग। एक कार्यालय में पूरे स्टाफ का औसत वेतन दो सौ पचास रुपये प्रति माह है, मतलब हर महीने दो सौ पचास रुपये मिलते हैं। अधिकारियों का औसत वेतन छह सौ रुपये है <clears throat> और गैर अधिकारियों का औसत वेतन दो सौ रुपये है। यदि अधिकारियों की संख्या अट्ठारह है तो गैर अधिकारियों की संख्या ज्ञात कीजिएगा, इक्यासी, एक सौ छब्बीस, एक सौ आठ या एक सौ चौवालीस। बताइएगा क्या आंसर आपका बन रहा है, कोशिश करिएगा सॉल्व करना सारे दोस्त, क्या आंसर आपका बन रहा है, ठीक है।
ठीक है, देखो इसको एलिगेशन से भी आप लोग कर सकते हैं, सभी का वेतन दे रखा है। देखो पूरे स्टाफ का वेतन दो सौ पचास रुपये है, तो पूरे स्टाफ का वेतन बिल्कुल बीच में आप लिख दीजिए। अधिकारियों का औसत वेतन उसने छह सौ रुपये दे रखा है, तो आप छह सौ रुपये यहाँ लिख दीजिए। गैर अधिकारियों का औसत वेतन दो सौ दे रखा है, दो सौ यहाँ लिख दीजिए। तो यहाँ से डिफरेंस आप लेंगे, छह सौ दो सौ गया चार सौ, चार सौ में से पचास गया साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ यहाँ आ रहा है और पचास यहाँ आ रहा है। तो अगर आप रेशो से काटें तो पाँच एकम पाँच, पाँच सात पैंतीस, तो वन सेवन का रेशो अधिकारियों और गैर अधिकारियों के बीच बन रहा है। जबकि अगर आप ध्यान से देखें तो अधिकारियों की संख्या उसने यहाँ पर अट्ठारह दे रखी है। कितनी दे रखी है? अट्ठारह। तो अट्ठारह जो है वो एक के बराबर है। तो आपसे गैर अधिकारियों की संख्या वो जानना चाह रहा है, तो आप इंटू किसका कर दीजिए, सात का। अठारह सात कितना होता है, आठ सात छप्पन का छः, छः कहाँ है, ये रहा। तो इसका सही जवाब जो आपका बनेगा वो बनेगा एक सौ छब्बीस। गैर अधिकारियों की जो संख्या है वो कितनी होगी, एक सौ छब्बीस होगी। क्लियर है यहाँ तक? ऐसे करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं साथियों। क्वेश्चन नंबर फोर पर आप लोग नजर डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर आप लोगों के सामने ये रहा, चेक करना सारे दोस्त। आठ वर्ष पहले माँ, पिता और बेटे की औसत उम्र बीस वर्ष थी और माँ और बेटे की आठ साल पहले की औसत उम्र सोलह वर्ष थी, तो पिता की वर्तमान उम्र ज्ञात कीजिए। छत्तीस वर्ष, चालीस वर्ष, बयालीस वर्ष या पैंतालीस वर्ष। सॉल्व करिएगा आप लोग, आंसर लाइएगा, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है। तीनों की आठ साल पहले तीनों की औसत उम्र बीस वर्ष थी, ठीक है। देखो वर्तमान और आठ साल पहले, आठ साल पहले अगर तीन लोगों की औसत उम्र बीस है तो टोटल उन तीनों की कितनी हो जाएगी, साठ हो जाएगी, ठीक है। और आठ साल पहले माँ और बेटे की आठ साल पहले की औसत आयु सोलह वर्ष है। अगर माँ और बेटे दो लोगों की बात करूँ आठ साल पहले तो औसत सोलह है, तो सोलह दूना कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। अब तीन लोगों में माँ और बेटे की माइनस कर दूँ तो केवल पिताजी की उम्र आ जाएगी, साठ में से बत्तीस माइनस करें, दस में से दो गया, तो आठ और इधर पाँच में से तीन किया तो अट्ठाईस, तो अट्ठाईस यहाँ पर नहीं है क्योंकि ये आठ साल पहले की बात है। हमको पिता की वर्तमान उम्र चाहिए तो इसमें आठ और जोड़ देंगे, आठ और सोलह का छः, हसीला का एक, तो छत्तीस। तो पिता की वर्तमान उम्र जो है वो कितनी हो जाएगी, छत्तीस वर्ष हो जाएगी। तो इसका करेक्ट आंसर जो आपका बनेगा वो बनेगा छत्तीस वर्ष, थर्टी सिक्स ईयर। क्लियर है यहाँ तक? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं साथियों। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आप लोग नज़र डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव चेक करना सारे दोस्त। लिखा है छः संख्याओं का औसत बारह है, यदि प्रत्येक संख्या में से तीन घटाया जाता है तो नया औसत क्या होगा? छः, आठ, नौ या चौदह, बताना क्या आंसर आपका बन जाएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, कोशिश करिएगा आप लोग, क्या आंसर आपका बन रहा है। ठीक है, और डेली कभी कभी एसएससी जीडी के लिए भी प्रैक्टिस सेट चलता है, तो वो प्रैक्टिस सेट भी आप लोग वर्ग दो वाले जितने भी दोस्त हैं वो प्रैक्टिस सेट भी आप लोग देख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, मैथ्स के ही क्वेश्चन है, तो आप लोग वो प्रैक्टिस सेट भी कभी आता है तो वो भी आप देख लीजिए कि देख लिया करिएगा। ठीक है, ठीक है, तो देखो अगर प्रत्येक संख्या में तीन घटा रहे हैं तो बारह जो औसत है, यूँ मान लीजिए छः संख्याएं हैं, सब बारह बारह ही है, है ना। अब हर एक में से मैं तीन तीन घटाता हूँ, है ना, तो सभी संख्याओं की वैल्यू नौ नौ हो जाएगी, और अगर सभी संख्याओं की वैल्यू नौ है तो इनका औसत भी क्या रहेगा, नौ ही रहेगा। तो जो सब में से घटाने को बोले वो डायरेक्ट औसत में से घटा दो, बारह में से तीन गया तो आपका औसत जो है वो नौ हो जाएगा, तो नया औसत कितना रहेगा, नौ रहेगा। क्लियर है क्या? ऐसे आप लोग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, है ना। इसके अलावा अभी कोर्स जो है मेंस के लिए बिल्कुल आप लोग जो है पूरा कोर्स मात्र फोर डबल नाइन में ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। स्पेशल फॉर मेंस, बिल्कुल इसमें दो सौ से ढाई सौ वीडियो आपको मिल जाएंगे। कहाँ मिलेंगे? तो ये मिलेंगे आपको Layer3 Education ऐप पर, ठीक है, Layer3 Education ऐप पर आप ये ऐप Download करिएगा, इसमें आप लोगों को पूरा कोर्स जो है वो अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स करिएगा इसे ध्यान से, क्या आंसर आपका बन रहा है। तीन संख्याओं में पहली संख्या दूसरी से दुगनी है और तीसरी से तीन गुना है। यदि तीनों संख्याओं का औसत एक हज़ार चौंतीस है तो पहली तथा दूसरी संख्या के बीच कितना अंतर है? चार सौ तेईस, बारह सौ तेईस, आठ सौ छियालीस या सात सौ छियालीस। सॉल्व करिएगा, क्या आंसर आप सभी दोस्तों का बन रहा है। कोशिश करना है, आंसर लाना है। ठीक है, देखो तीन संख्याओं की बात हो रही है, मैं नाम दे देता हूं इनको ए, बी और सी। अब वो बोल रहा है कि जो पहली संख्या है वो दूसरी से दुगुनी है, अगर दूसरी अगर एक मानता हूं तो ये दो गुनी हो जाएगी, लेकिन तीसरी से तीन गुनी है, अगर तीसरी एक मानता हूं तो ये तीन गुनी हो जाएगी। तो अब इसको तीन रखने के लिए इसका दुगना करें हम, बी का दुगना रखना है तो डेढ़ रख लेंगे इसको बस, या फिर और रेशियो को क्लेरिफाई करना है तो सबको दो दो का मल्टीप्लाई कर दो, तो दो तिया छः, डेढ़ का डबल तीन और एक का डबल दो, तो ये छः तीन दो इसमें रेशियो आ रहा है। तो सभी संख्या ये सिक्स एक्स है, ये थ्री एक्स है और ये टू एक्स है, और सभी संख्याओं का औसत एक हज़ार चौंतीस है। तो अगर औसत एक हज़ार चौंतीस है तो टोटल निकालने के लिए तीन का गुणा कर देंगे तो ये टोटल हो गया, सभी संख्याओं का टोटल एक हज़ार चौंतीस इंटू तीन हो गया। अब ये सबके बराबर है इसलिए छः तीन नौ दो ग्यारह यहाँ पर रख दूंगा, ठीक है। और इंटू क्या करूंगा, जो मुझसे पूछा है, मुझसे पूछा है कि भैया पहली संख्या तथा दूसरी के बीच क्या अंतर है, पहली और दूसरी के बीच कितना अंतर है रेशो में, तीन का अंतर है बस। यहां से अगर मैं सॉल्व करूं इसको तो ग्यारह से काटूं, ग्यारह नम निन्यानवे, निन्यानवे के बाद चार और बचता है तो ग्यारह चौक चौवालीस। अब मैं इसका इकाई अंक देखूं तो तीन तिया नौ, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस का छः इन दोनों में आ रहा है। अच्छा तो पूरा करना ही पड़ेगा, तो नाइन्टी फोर इंटू नाइन कर लेते हैं। नौ चौक छत्तीस का छः हंसी लगा तीन, नब्बे नब्बे इक्यासी ने तीन चौरासी, तो आठ सौ छियालीस आ रहा है। तो पहली और दूसरी संख्या में जो अंतर होगा वो होगा आठ सौ छियालीस का। तो ऑप्शन नंबर सी जो आप लोगों का बन रहा है दोस्तों वो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मेरे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन पर आप लोग नजर डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या लिखा हुआ है, ध्यान देना दोस्तों। लिखा है बीएड की एक परीक्षा में पैंतालीस परसेंट छात्र मैथ्स में फेल हुए और पैंतीस परसेंट छात्र सामाजिक अध्ययन में फेल हुए और पंद्रह परसेंट दोनों में फेल हुए। तो दोनों विषयों में उत्तीर्ण यानी कि पास होने वाले छात्रों का पता लगाएं, पाँच परसेंट, पंद्रह परसेंट, तीस परसेंट या पैंतीस परसेंट। क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, कोशिश करिएगा दिए हुए समय में, ठीक है, सॉल्व करना क्या आंसर आपका बन रहा है। ये वेन डायग्राम से भी हो सकता है, डायरेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। डायरेक्ट करें तो दोनों फेल फेल वालों को जोड़ दो और जो कॉमन है वो माइनस कर लें आप। जैसे यहाँ पर पैंतालीस परसेंट मैथ्स में फेल हो रहे हैं, ठीक है, जबकि पैंतीस परसेंट सोशल साइंस में फेल हो रहे हैं। अब टोटल जोड़ें, पाँच पाँच दस की जीरो से लगा एक चार चार आठ, अस्सी परसेंट टोटल फेल हो रहे हैं। लेकिन इसमें कुछ कॉमन भी है जो दोनों दोनों में हमने गिन लिए है, पंद्रह परसेंट दोनों में है तो पंद्रह परसेंट आप माइनस कर दो, तो यहाँ पर दस में से पाँच गया पाँच, सात में से गया तो पैंसठ परसेंट टोटल फेल होने वाले हैं। अब मुझे पैंसठ परसेंट नहीं पूछा है, मुझे पूछा है उत्तीर्ण कितने हैं, तो टोटल हंड्रेड में से पैंसठ परसेंट फेल है तो पैंतीस परसेंट टोटल पास होंगे। तो यहाँ पर इसका बिल्कुल सही जवाब जो आपका बनेगा वो बनेगा पैंतीस परसेंट, यानी कि थर्टी फाइव परसेंट। बोलो क्लियर है क्या दोस्तों? ऐसे आप लोग कर सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। और बाकी अगर वेन डायग्राम की बात करें तो ये वाला गोला मान लीजिए आपके मैथ्स का है, ये वाला गोला जो है मान लीजिए सोशल साइंस का है, इसमें कॉमन जो है पंद्रह परसेंट है। अब टोटल मैथ्स में पैंतालीस परसेंट है, पैंतालीस में पंद्रह ऑलरेडी है, तो केवल मैथ्स में फेल कितने हुए हैं, तो पैंतालीस में से पंद्रह गया तो तीस परसेंट मैथ्स में फेल हुए हैं। अब टोटल पैंतीस परसेंट आपके सोशल साइंस में रखना है, सोशल साइंस में पैंतीस में से पंद्रह पहले ही है तो बीस परसेंट आपके, तो ये सब फेल वाले हो जाएंगे, तीस बीस पचास पंद्रह, पैंसठ परसेंट फेल है तो पैंतीस परसेंट पास है। ऐसे भी आप लोग कर सकते हैं वेन डायग्राम की मदद से। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पर आप लोग नजर डालिएगा दोस्तों और करने की कोशिश करिएगा। क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर एट, पढ़ना ध्यान से। लिखा है दोस्तों दो संख्याओं का अंतर दो है और उन संख्याओं के वर्गों का अंतर अट्ठाईस है, तो उन संख्याओं का योगफल क्या होगा, सम कितना होगा, सोलह, चौदह, बारह या दस। बताना क्या आंसर आपका बन रहा है, कोशिश करिएगा आप लोग, ठीक है, चेक करना। चलिए तो देखो यहाँ पर अगर उन संख्याओं के वर्गों का अंतर यानी कि A square minus B square आपको दे रखा है, तो आप A square minus B square बराबर लिखते हैं ए प्लस बी है ना, और A minus B, A plus B into A minus B, जिसमें से वर्गों का अंतर अट्ठाईस दे रखा है, ठीक है, और वर्गों का उन दोनों संख्याओं का योगफल नहीं पता, लेकिन उनका अंतर तो पता है ना दो, बस यहाँ दो से इसको काटेंगे तो चौदह आ जाएगा, तो उन संख्याओं का योगफल जो होगा वो चौदह हो जाएगा। बड़ा आसान है, ठीक है, इसकी मदद से आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन लीजिएगा, करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, दो संख्याएं पाँच छः के अनुपात में है, पहली में से चार को घटाया जाता है और दूसरी में चार को जोड़ा जाता है तो यह अनुपात तीन चार हो जाता है। तो छोटी संख्या क्या होगी, सत्तर, चौरासी, चौहत्तर या छाछठ? बताइएगा क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, कोशिश करिएगा। ठीक है, इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं चाहें तो, है ना। डायरेक्ट कैसे करेंगे कि आप ऑप्शन से देख लें कि छोटी संख्या क्या है, तो छोटी संख्या वहाँ पर पाँच है, रेशो में पाँच है, पाँच से कौन सा ऑप्शन कट रहा है, पाँच से ऑप्शन कट रहा है आपका सत्तर। ठीक है, तो डायरेक्ट आप लोग आंसर लगा सकते हैं सत्तर, बाकी कोई और ऑप्शन कट नहीं रहा है। अगर आप बेसिक से करना चाहें तो इसको आप दो संख्याओं को, इसको फाइव एक्स मान लीजिए और बड़ी संख्या को सिक्स एक्स मान लीजिए। बोल रहा है पहली में से चार घटाया जाता है तो माइनस फोर कर दीजिए, दूसरी में चार जोड़ा जाता है तो प्लस फोर कर दीजिए। ऐसा करने पर जो रेशो है वो तीन चार हो जाता है। बस इसको सोल्व करेंगे तो चार का गुणा होगा अंदर, तो चार पंजे बीस एक्स माइनस चार चौक सोलह, इधर तीन का गुणा होगा अंदर तो तीन से करेंगे तीन छः अट्ठारह एक्स प्लस तीन चौक बारह। अब यहाँ अंतर लेंगे तो बीस एक्स और अट्ठारह एक्स का अंतर दो एक्स है, ये इस माइनस का सोलह उधर भेजेंगे प्लस का सोलह, सोलह दस छब्बीस दो अट्ठाईस, टू एक्स बराबर अट्ठाईस, तो एक्स बराबर कितना आ रहा है चौदह। अब यहाँ एक्स से काम नहीं चलेगा, आपको चौदह का पाँच में गुणा भी करना पड़ेगा तब छोटी संख्या आएगी, चौदह पंजे सत्तर। तो आपका ऑप्शन नंबर ए जो बनेगा वो बिल्कुल सही जवाब बनेगा। इसको आप बेसिक से भी कर सकते हैं, इसको आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। ठीक, क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा दोस्तों, करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर टेन आप लोगों के सामने ये रहा। ठीक है, लिखा है मेरे दोस्तों, एक शंकु और एक बेलन की ऊंचाई बराबर है, उनके आधार की त्रिज्या जो है वो छः पाँच के अनुपात में है, तो उनके आयतन का अनुपात क्या है, बारह पच्चीस, पंद्रह चार, ग्यारह चौबीस या चौदह पैंतालीस। सॉल्व करना आप लोग, क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, कोशिश करना। ठीक है, चलिए ठीक है, देखो शंकु और बेलन की ऊंचाई बराबर है, उनके आयतन का अनुपात पूछा है। शंकु और बेलन के आयतन का अनुपात पूछा है, जबकि उनकी ऊंचाई जो है वो बराबर है, इसकी हाइट और इसकी हाइट जो है वो बराबर है, ठीक है। अब आयतन क्या होता है, इसका आयतन होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, जबकि इसका आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक। अब यहाँ पर आप ध्यान दें तो आप पाई से पाई और हाइट से हाइट काट सकते हैं, क्यों? क्योंकि पाई भी बराबर है, हाइट भी बराबर है, ठीक है। एक बटा तीन आर स्क्वायर यानी कि आपका इसकी रेडियस कितनी है, छः, छः का स्क्वायर यानी कि छः गुणा छः, और इसके रेडियस कितनी है, पाँच गुणा पाँच यानी कि पच्चीस, ठीक है। यहाँ से करें तीन दूना छः, छः दूनी बारह, तो इसका आयतन आएगा बारह, इसका आएगा पच्चीस, इनके आयतन का अनुपात बारह पच्चीस हो जाएगा, जो कि आपको पहले ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर जो आप लोगों का बनेगा वो बनेगा बारह पच्चीस। बहुत बढ़िया, ठीक है, क्लियर है। जितने भी दोस्त देख रहे हैं वीडियो को लाइक आप लोग कर सकते हैं अगर आप रोज़ाना वीडियोस को देख रहे हैं। जल्दी हम लोग अभी है ना थोड़ा काम खत्म हो जाए फिर डेली लाइव क्लास शुरू कर देंगे शाम को, ठीक है। रोज़ाना एक से डेढ़ घंटे की हम लोग लाइव क्लास रखेंगे जिसमें बेहतरीन क्वेश्चन हम लोग करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा काम खत्म हो जाए है ना, ठीक है। <laughs> मैं थोड़ा अभी व्यस्त हूँ इस वजह से, जैसे ही हम लोग फ्री होंगे हम दो पाँच दिनों में हम लोग लाइव क्लास शुरू कर रहे हैं ताकि रेगुलर क्लासेस आपकी चलती रहे, वर्ग दो स्पेशल मेंस, ठीक है। चलिए है ना, आगे बढ़ते हैं। कोर्स का मैंने बता ही दिया है, जिनको खरीदना है खरीद सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आप लोग नजर डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है। एक पार्क में अठहत्तर बच्चे हैं, उनके बीच तीन हज़ार नौ सौ खिलौने बांटे गए हैं ताकि लड़कों को साठ खिलौने मिले, हर लड़के को साठ मिले और प्रत्येक लड़की को तीस खिलौने मिले। तो उस पार्क में लड़के और लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। बावन छब्बीस, पैंतालीस तैंतीस, पचास अट्ठाईस या इक्यावन सत्ताईस। सबको जोड़ने पे अठहत्तर ही आ रहा है। छः दो आठ, हाँ ठीक है, पाँच तीन आठ, चार तीन सात, हाँ ठीक ठीक है। ऑप्शन की मदद से भी आप कर सकते हैं, इसमें एलिगेशन भी लग जाएगा, लेकिन उसके लिए पहले टोटल का निकालना पड़ेगा कि हर एक बच्चे को लगभग कितने खिलौने मिलेंगे, उससे आप कर सकते हैं। कोशिश करिएगा, अच्छा क्वेश्चन है, आंसर लाइएगा, ठीक है। चलिए तो देखो, अगर आप मैं एक बच्चे के खिलौने निकालूं तो टोटल इन उनचालीस सौ खिलौने हैं। अगर एक बच्चे के खिलौने चाहिए तो अठहत्तर का भाग लगा दो, यहाँ से करें तो तेरह उनचालीस यानी कि तीन सौ, तेरह छंग अठहत्तर, ठीक है। और इसको काटें अगर, है ना, छः पंजे तीस पचास, हर एक बच्चे को लगभग पचास खिलौने मिलने चाहिए। तो अगर हर एक बच्चे को पचास मिलने चाहिए, लड़कों को साठ, लड़कियों को तीस, तो यहाँ से रेशो निकल करके आ जाएगा। साठ पचास का डिफरेंस दस, इधर डिफरेंस बीस, तो दो एक का रेशो यानी कि टू वन, तो लड़के और लड़कियां दो एक के अनुपात में होने चाहिए, ठीक है। अब टोटल इठहत्तर बच्चे हैं, टोटल बच्चे हैं इठहत्तर, तो इठहत्तर जो है वो दो एक के अनुपात में बांटेंगे तो दो और एक कितना हो रहा है, तीन, और एक रेशो बराबर कितना हो जाएगा, तीन दूना छः, और है ना, तीन दूना छः और एक बचा तीन छः अठारह, छब्बीस, तो एक रेशो बराबर छब्बीस, तो दो रेशो बराबर बावन, तो बावन छब्बीस आएगा। तो इसका बिल्कुल सही जवाब जो है वो बावन छब्बीस हो जाएगा। अगर आप इसको डायरेक्ट करना चाहें, अगर आप सोचें कि मैं डायरेक्ट कैसे करूं, तो यहाँ पर पहले ऑप्शन से आप मल्टीप्लाई कीजिए, साठ इंटू बासठ बावन करिए, तीस इंटू छब्बीस कीजिए, टोटल उनचालीस सौ आ जाएगा, तो यही ऑप्शन सही हो जाएगा। ऐसे भी आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। बोलो क्लियर है क्या? ऐसे, या फिर कैसे करें, या फिर एक और तरीका है कि अठहत्तर को आप दो हिस्सों में तोड़े तो लड़के एक्स हैं तो लड़कियां अठहत्तर माइनस एक्स। अब लड़कों को मिल रहे हैं साठ खिलौने, तो यहाँ टोटल हो जाएंगे साठ एक्स खिलौने लड़कों के, इनको मिल रहे हैं तीस खिलौने, तो तीस का इसमें गुणा कर दें तो जो भी आ जाए, और बराबर में आप लिख लीजिए उनचालीस सौ, तो इससे भी एक्स की वैल्यू आ जाएगी, उससे भी आप लोग कर सकते हैं। बोलो क्लियर है क्या? तीन तरीके मैंने बता दिए, तीनों तरीकों में से जो तरीका आपको ठीक लगे, सूटेबल लगे, उससे आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है क्या। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आप लोग नजर डालना, करने की कोशिश करना, क्या लिखा हुआ है। ये तो आप सत्य असत्य यहाँ पर कुछ बोला गया है वो आप देख लीजिए, पढ़ लीजिए। क्या लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। ल स गुणित म स यानी कि लघुत्तम समावर्तक गुणित महत्तम समावर्तक बराबर होता है दोनों संख्याओं के योगफल के। सहभाज्य संख्याएं को प्राइम नंबर्स का एलसीएम जो है वो को प्राइम नंबर्स के गुणनफल के बराबर होता है। एक एक अभाज्य संख्या है, ये तो वैसे ही गलत है <laughs> ये तो गलत है कि एक अभाज्य संख्या है, ये बात वैसे भी गलत है, ठीक है। सत्य वाला ढूंढना है ना, तो एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर होता है दूसरे दोनों संख्याओं का गुणनफल, योगफल के बराबर नहीं होता है, तो ये वाली बात भी गलत है, है ना। और अगर मैं देखूं तो सहभाज्य संख्याओं का एलसीएम सहभाज्य संख्याओं का गुणनफल का, तो ये वाली बात सत्य है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर बी आएगा आपका, इनमें से कोई नहीं तो वैसे नहीं आएगा, इसका सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी ही है, ठीक है। बोलो क्लियर। सहभाज्य संख्या क्या होती है? को प्राइम नंबर, जैसे जिनका एचसीएफ वन होता है। जैसे अगर मैं लिखूं बारह और पंद्रह, तो क्या ये सहभाज्य संख्याएं हैं? ये नहीं है, क्योंकि इनमें एक का भाग भी जा रहा है, इनमें तीन का भाग भी जा रहा है, है ना, तो ये सहभाज्य नहीं है। ऐसी संख्याएं जैसे अगर मैं लिख देता हूं पंद्रह और सत्रह, तो ये सहभाज्य हैं क्योंकि इनके एक के अलावा इन दोनों में किसी और संख्या का भाग नहीं जाता। आप बोलोगे इस पंद्रह में तीन का जा रहा है, तो क्या तीन का इसमें भी जा रहा है? नहीं जा रहा है, तो फिर ये सहभाज्य नहीं, ठीक है। तो अगर ये सहभाज्य है पंद्रह और सत्रह, तो उनका एचसीएफ एक ही होगा। तो ये वही बात बोल रहा है कि सहभाज्य संख्याओं का जो एलसीएम होता है, जैसे तीन और चार है, इन दो सहअभाज्य संख्याओं का जो एलसीएम है वो भी कितना है, बारह है, और इन तीन और चार का गुणनफल भी जो है वो भी कितना है, बारह। तो हमेशा जो सहअभाज्य संख्याएं होंगी उनका एलसीएम और उनका गुणनफल बराबर ही होगा। ठीक है, ये हमने नंबर सिस्टम में बहुत अच्छे से पढ़ रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप लोग देखिएगा, करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन चेक करना। दो संख्याओं का योगफल सौ है, उन संख्याओं का अंतर पचास है, तो उन संख्याओं के बीच का अनुपात क्या होगा? Two one, three one, four one, five one, बताना। दो संख्याएं जिनको जोड़ने पर सौ आता है, जिनको घटाने पर पचास आता है, तो उनके बीच क्या अनुपात होगा? टू वन का, थ्री वन का, फोर वन का या फाइव वन का। सौ पचास को देखकर टू वन मत लगा देना, है ना, <laughs> कभी कभी जल्दी में गलत हो जाता है। तो देखो दो संख्याओं को जोड़ने पे सौ आ रहा है तो x plus Y बराबर सौ है और अंतर पचास है, यानी कि x minus Y बराबर पचास है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो टू एक्स बराबर डेढ़ सौ, तो x बराबर पिचहत्तर, यानी कि एक बड़ी जो संख्या है वो पिचहत्तर है। अगर बड़ी पिचहत्तर है तो छोटी क्या रखें, पच्चीस, तभी सौ हो पाएगा। तो इनके बीच क्या रेशो है ये पूछा था, थ्री वन का रेशो है। तो इसका सही जवाब जो आपका बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर बन जाएगा दोस्तों। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखना दोस्तों, करने की कोशिश करना क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, 1.2 मीटर लंबी और 96 सेंटीमीटर चौड़े कपड़े से बिना कपड़े को बर्बाद करे 0.24 मीटर भुजा के कितने वर्गाकार रुमाल बनाए जा सकते हैं? 200, 240, 480, नन ऑफ this. Check करिए, रुमाल है ना, वो होता है ना चार कोने का, घड़ी करके रखते हैं अपन जेब में, एक साइड गंदे हो जाए तो घड़ी दूसरी तरफ से कर लेते हैं, है ना, फोल्ड दूसरी तरफ से कर लेते हैं। चेक करिएगा, संख्या निकालनी है रुमाल की। तो मैंने आपको बताया था संख्या जब भी निकालनी हो बड़ा आयतन बटे छोटा आयतन आप रख दीजिएगा, उससे आसानी से आंसर बन जाएगा। ठीक है ना। तो देखो संख्या कभी भी निकालना हो तो ये बात हमेशा आप याद रखिएगा, संख्या होता है बड़ा क्षेत्रफल बटे छोटा क्षेत्रफल। ठीक है, बड़ा आयतन या बड़ा क्षेत्रफल बराबर बटे छोटा क्षेत्रफल। ठीक है, बड़ा क्षेत्रफल इस बड़े कपड़े का होगा 1.2 मीटर गुणा 96 सेंटीमीटर और नीचे छोटा क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है 0.24 भुजा है तो 0.24 इंटू 0.24। ये मीटर में है, केवल ये एक 96 जो है वो सेंटीमीटर में है। तो एक काम करते हैं, सबको सेंटीमीटर में बदलना चाहें तो ये 96 तो सेंटीमीटर में है ही सही, लेकिन ये 1.2 को अगर सेंटीमीटर में बदलना हो तो 100 का गुणा करेंगे तो 120 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है ना। एक मीटर में 100 सेंटीमीटर, ये 20 सेंटीमीटर। ये भी अगर सेंटीमीटर बदलना चाहें तो यहाँ से हटाएंगे तो नीचे 100 आ जाएगा, है ना, मीटर से सेंटीमीटर, है ना, और नीचे 100 आ जाएगा। नहीं, इसमें 100 100 का गुणा करेंगे, है ना, 100 का गुणा करेंगे, भाग नहीं लगाएंगे, है ना। तो 0.24 को सेंटीमीटर में बदलना है तो 100 का गुणा करेंगे तो 24 इंटू चौबीस आ जाएगा, यही होगा ना, मीटर से सेंटीमीटर, हाँ बस। तो ये चौबीस पंजे एक सौ बीस, चौबीस चौक छियानवे, है ना, तो पाँच चौक बीस आएगा, है ना। 1.2 मीटर को सेंटीमीटर बदलना है, 100 का ही गुणा करेंगे, पॉइंट हटाएंगे 10, हाँ सही है। तो फिर नन ऑफ these आएगा, 200 नहीं आएगा, नन ऑफ these आएगा, इनमें से कोई नहीं, 20 ही आ रहा है, ठीक है। 20 रुमाल बनाए जा सकते हैं, ठीक है ना, ऐसे करेंगे। क्वेश्चन नेक्स्ट पे हम लोग चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 पर आप लोग नज़र डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। दो व्यक्तियों की आय का अनुपात यानी कि इनकम का जो रेशो है वो 3:5 है। यदि दोनों की इनकम में 20 की वृद्धि होती है तो यह अनुपात 13:21 हो जाता है। तो उनकी वास्तविक आय क्या थी? 120 200, 120 225, 220 400 या 240 450। बताइए क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, कोशिश करिएगा आंसर लाइएगा सारे दोस्त, ठीक है, चेक करना, ठीक है ना। चलो देखो, तो वैसे भी 3-5 का रेशो है तो 3-5 का रेशो किसमें बन रहा है, चार तिया बारह, चार पाँच बीस, तीन पाँच का इसमें बन रहा है, इसमें भी बन रहा है, बारह आठ तिया चौबीस, आठ पंचालीस। एक काम करो, कर ही लेते हैं, है ना। बीस की वृद्धि इसमें करें तो ये 140 हो जाएगा, उसमें करें 220 हो जाएगा, तो क्या 13-21 बन रहा है क्या रेशो? इसमें अगर 260 और इसमें 420, 13-21, दो से करें तो तेरह, दो से करें इक्कीस, हाँ तेरह इक्कीस, हाँ तो ये वाला है, ये नहीं होगा, ये वाला आंसर इसका बन जाएगा, इस तरीके से कर लेंगे, ठीक है। चलिए आज का मिनी टेस्ट यहीं तक रखते हैं, बाकी के क्वेश्चन नेक्स्ट मिनी टेस्ट में करेंगे। बाकी वीडियो को लाइक करते जाइएगा, जाते जाते मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए, ठीक है। तैयारी जारी रखें, एग्जाम ज़रूर होगी और हम लोग जल्दी ही लाइव क्लासेस शुरू कर रहे हैं शाम को, ठीक है। ये मिनी टेस्ट बंद करेंगे, फिर लाइव क्लासेस शुरू करेंगे, उसमें अलग अलग चैप्टर है ना, अलग अलग तरीके से, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, धन्यवाद दोस्तों।